और चले आगे बढ़ते हैं आपको बता दें चक्री चक्रवात के प्रभाव से 36 गड़ में मौसम का मिजास बदल गया है राइपुर और बस्तर संभाग समेट कई जगों पर बारिश होई है मौसम विभाग के अरुसार अगले तीन दिनों तक प्रदेश में नमी बने रहने की वज़े से बारिश की स्थिती ऐसी ये बनी रहेगी धूप ने लोगों को परिशान करके रख दिया है और ऐसे में आने वाले समय में मौसम की क्या कोछ इस्थिती रहेगी इसे लेकर हमारे साथ है मौसम वेग्यानिक सीधे उनसे चर्चा करते हैं और जानने का प्रयास करते कि आखिर चतिस गड़ का मौसम कैसे होने वाला है सर्क किस प्रकार से मौसम रहेगा क्योंकि धूप तेज पढ़ रही है तो इसका असर किते दिन तर आज जो आज जो कल जैसा तापमान था वही तापमान आज भी रहने वाला है मद्य चतिस गड़ का तापमान 42 डिगरी के आसपास में रहने वाला है और जो उत्तर चतिस गड़ इसका तापमान 44 डिगरी के आसपास में रहेगा सर लगातार हम देख रहे हैं कि 36 गड़ की रासधानी रायपोर में जो गर्मी है वो बढ़ते जा रही है 40 से पारा उपर पहुंच चुका है ये और कहां तक पहुंच सकता है हाँ जो अभी जो पारा चाली से पार अभी दो दिन तक रहेगा उसके बाद थोड़ी कल से थोड़ा रात मिलेगा दो दिन के लिए उसके फिर गर्मी चालू हो जाएगी फिर पारा ब्यारिस दिगरी के आसपास रहेगा ज़ी बारिश की संभावना है कि अगर हम बात करते है किन-किन जिलो में यह संभां में जो है बारिश होने की संभावना है आज 36 गड़ के दक्षिन एन पर बारिष होने की संभावना है और कल मद्धे 36 गड़, दक्षिन 36 गड़ और विलासपुँ संभाग में बारिष होने की संभावना है वैसे हवा की जो गती 30-40-50 किलोमीटर प्रतिगंटा भी रहने की संभावना है अलर्ट की बात करेंगे तो क्या किसी जिले के लिए अलर्ट जारी हुआ है जो हवा की गती है 40-50 km प्रतिगंटा रहने के संवहन जेलों जारी यूश्चा करेंगे За pasado अभी जो फिलाल जो सिनाप्टिक सिस्टम है दक्षिन 36 गर से लेके तमिल नारुत तक एक द्रोनी का बनी हुई है जिस कारण बंगाल की खाड़े से मौश्यर आ रहा है जिस वज़े से अभी ये मौसमे परिवर्तन होगा अभी अगले तीन दिन तक ये संभावना बनी है अपने खुद भी सुना मौसमे ग्यानि का कोच कहना आने वाले समय में धूप से राहत तो मिलेगी लेकिन कहीं न कहीं न कहीं बारिश से लोगों के लिए एक बड़ी समस्या जो है वो खड़ी होते नजरा सकती है कैमरामेन अ अरुन के साथ दामी बन जारे आइनेश 24-7 रायपूर